फाइव प्लगइन्स जो कि आपके गानों को और भी ज़्यादा बेटर साउंड करा सकती है। एंड इन पांच प्लगइन्स में से फोर्थ एंड फिफ्थ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो बढ़ते हैं पहली प्लगइन की तरफ। So first one is T De-esser, which is an amazing plugin for de-essing. और ये जो डी-एसिंग करता है वो बहुत ज़्यादा नेचुरल करता है एंड साथ ही साथ ये सिर्फ वोकल पे काम नहीं करता है, ये ऑलमोस्ट हर चीज़ पे काम करता है। सो लेट्स सी। सो ये रहा हमारा डी-एसर प्लगइन, जिसमें कि आप यहाँ देखो तो आप यहाँ से क्वालिटी सेलेक्ट कर सकते हो, इंटेंसिटी सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से शार्पनेस, एंड यहाँ पे आप कौन से एरिया को टारगेट करना चाहते हो, यहाँ से आप फिल्टर करके सुन सकते हो आ, कि क्या कंप्रेस हो रहा है या फिर क्या डक किया जा रहा है, कौन से साउंड को एलिमिनेट किया जा रहा है। एंड यहाँ से आप ए बी टेस्टिंग कर सकते हो और यहाँ से ऑफ ऑन कर सकते हो एंड साथ ही साथ यहाँ से आप मिक्स को भी सेट कर सकते हो। सो या तो मैं अगर एक्सट्रीम एग्जांपल आपको इसको सुनाऊँ तो मैं बिल्कुल एस एस को शांत कर देता हूँ and let's now listen to this.
बातों में मेरी मैं तेरा जिक्र न लाऊंगा,
और मैं प्रॉपरली जैसे ये जज्बातों है ना यहाँ बिना इसके
जज्बातों को जज्बातों को
एंड विद द प्लगइन. सो आप साथ ही साथ जैसे बहुत ज़्यादा Compression हो रहा है, आपको लग रहा है नहीं यार लाइक ये हम मेरे और भी हायर फ्रिक्वेंसीज को छेड़ रहा है, तो आप इसको फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट के अराउंड रख सकते हो एंड then आप अपना स्वीट स्पॉट ढूंढ सकते हो
जज्बातों को जज्बातों को मैं।
विद इट. सो आपको एक कंट्रोल मिलता है जिससे कि आप यहाँ पे शार्पनेस भी एडजस्ट कर सकते हो, आप यहाँ इंटेंसिटी भी एडजस्ट कर सकते हो और हाइज भी ना अलग अलग जगह पे होते हैं जो कि शार्प साउंड करते हैं, तो आप हाई सेलेक्ट कर सकते हो, लो हाई सेलेक्ट कर सकते हो, मिड हाई सेलेक्ट कर सकते हो। और साथ ही साथ आप यहाँ पे प्रीसेट्स पे जा करके अलग अलग प्रीसेट्स ट्राई कर सकते हो। जैसे यहाँ पे ड्रम्स है, फीमेल स्पीच है, गिटार है, तो कई बार आप साउंड्स रिकॉर्ड करते हो जिसमें कि ऐसी हार्श साउंड्स होती हैं, तो आप मान लो गिटार में कोई ऐसी साउंड्स हैं या स्नेयर में ऐसी कोई साउंड है या शेकर्स में ऐसी साउंड है, तो आप उसको भी एलिमिनेट कर सकते हो। एंड आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अपने लिए Professional Music बनवाना है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में अपने व्हाट्सएप का लिंक दे रखा है। एंड अगर आपको Professional Music Production सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे वेबसाइट की लिंक है, आप वहां से जाके आप कोर्स के बारे में पता कर सकते हो। And let's move forward. Then second one is Lala compressor. और ये जो कंप्रेसर है ये दोनों चीज़ें आपको प्रोवाइड करता है, लिमिटिंग एंड कंप्रेसिंग, एंड साथ ही साथ इसमें एक डेडिकेटेड साइड चेनिंग का भी ऑप्शन आपको प्रोवाइड किया जाता है। सो ये प्लगइन एमुलेट करता है classic L A two A compressor को। एंड आप इसको अगर आप देखो इंटरफेस तो सिंपल है बहुत, आप पीक रिडक्शन यहाँ से कर सकते हो एंड गेन वगैरह आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो और इधर से आप स्विच कर सकते हो लिमिटर और Compression में, एंड यहाँ से आप ऑफ ऑन कर सकते हो। और ये साइड चेनिंग के लिए, सो अभी हम इसको टच नहीं करेंगे। सो लेट्स सी कि how it compresses. So here we go. जैसे मैं कंप्रे आप यहाँ पे देखोगे Compression होगा तो मैं रिडक्शन खूब बढ़ा देता हूँ अच्छे से। Now listen,
आदि पूजित
और विदाउट इसके
आदि पूजित लंबोदर
एंड विद it. So like आप इसका Compression सुनोगे तो बहुत ज़्यादा नेचुरल लग रहा है, ओवर कंप्रेस्ड नहीं लग रहा है। आप इसको Compression को यूज़ करोगे it will give you phenomenal result. Similarly आप लिमिट अगर करना चाहते हो साउंड्स को तो आप लिमिट भी कर सकते हो। Listen to this.
आदि Lambodara.
So it's a great plugin. If अगर आप अच्छा एक कंप्रेसर ढूंढ रहे हो then this is a great plugin, you can use it and its name is Lala by Analog Obsession. Now let's move to the next plugin. So अगला जो प्लगइन है वो है Love End by Analog Obsession. ये आपके बेस साउंड में हार्मोनिक्स ऐड करता है जो कि आपके बेस को और ज़्यादा प्रोमिनेंट और अमेजिंग साउंड कराता है। So let's see how it works. So जैसे कि मैंने बताया, अब आप इसमें क्या कर सकते हो, ये जो बूस्ट है नॉब, इससे आप हार्मोनिक्स ऐड कर सकते हो। यहाँ से आपको कौन सी फ्रीक्वेंसी लो, ये लो साइड से शुरू हो रही है, जैसे कि ये ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके सिक्सटी हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी को अभी बूस्ट करेगा। अगर मैं ऊपर बढ़ाता चला जाऊँगा तो लो मिड्स तक अगर आप देखोगे तो ये वन एट्टी तक हार्मोनिक्स ऐड कर सकता है। एंड ये जो आप आउटपुट देख रहे हो ये गेन के लिए। एंड लेट्स सी कि ये कैसा काम करता है। अभी हम सब कुछ ज़ीरो रखते हैं and let's listen to this. अब एक एक्सट्रीम एग्जांपल लेने के लिए मैं इसको फुल कर देता हूँ, मैं धीरे धीरे बूस्ट को बढ़ाऊंगा। बाप रे, लाइक मेरे कान literally they feel that quality bass जो होता है ना। So yeah you can experiment with this and earphone लगा के सुनोगे तो आपको बेटर सुनाई देगा। Literally a great plugin for your basses. अगर आपके बेस फुलर साउंड नहीं कर रहे हैं और उतने ज़्यादा पंची साउंड नहीं कर रहे हैं, then this is a great plugin for your basses. Now let's move to the next one. Next one is our beloved Supermassive, जो कि ऑलमोस्ट हर एक Music Producer यूज़ करता है। इसमें बहुत सारे प्रीसेट्स भी आते हैं जो कि बहुत अमेजिंग है एंड ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम Reverb आपको प्रोवाइड करता है। So let's go and see how it works. So अगर मैं अपने वोकल्स को यहाँ पे पूरा Reverb से हटा दूँ then it sound something like this
बातों में मेरी मैं तेरा जिक्र,
and with it.
बातों में मेरी मैं तेरा जिक्र,
सो आप सुन सकते हो कितना ज़्यादा क्रेजी साउंड है सुपर मैसिव का। एंड आप यहाँ पे जा सकते हो अलग अलग प्रीसेट्स की तरफ। सो, जैसे मैं लार्ज में जा कर के एटी स्पेस वर्क सेलेक्ट करता हूँ तो ये डायरेक्ट फिफ्टी परसेंट पे चला जाता है, लेकिन इसको आप सुनोगे तो ये यूजेबल नहीं है, जैसे ऐसे सुनो।
बातों में मेरी,
बट अगर आप आ जाओ टेन या ट्वेल्व परसेंट पे
बातों में मेरी मैं तेरा,
then it's a really good quality reverb. आप अलग अलग टेस्ट कर सकते हो
बातों में मेरी, बातों में मेरी मैं।
एंड आप चाहो तो delay, वाइडनेस एंड वॉपनेस और साथ ही साथ अलग अलग पैरामीटर्स जितने भी होते हैं, जैसे कि आप EQ हो गया कि आप कहाँ से कहाँ तक की फ्रीक्वेंसीज़ को ही Reverb में लाना चाहते हो, डेंसिटी हो गया, फीडबैक हो गया, रेट हो गया, डेप्थ हो गया, आप सेलेक्ट करके इन नॉब्स को ट्विक करके अपने लिए एक परफेक्ट स्पॉट ढूंढ सकते हो और आई विल रिकमेंड यू कि यहाँ के अलग अलग प्रीसेट में जाओ एंड आपको जो भी पसंद आए आप उसको सेलेक्ट करो और मिक्स नॉब को 10 से 15 परसेंट के बीच में रख के सुन करके देखो and you will find your sweet spot. And the last amazing plugin is fresh air, जो कि आपके वोकल्स में या फिर कोई भी साउंड जिसमें कि आप थोड़े से हाइज नेचुरल इंट्रोड्यूस कराना चाहते हो जो कि एक्चुअल में अच्छे साउंड करें, ना कि वो चुभें एंड आपके साउंड को एक शाइन दें, एक ब्राइटनेस दें। So let's see how it works. So fresh air के बारे में आपने वैसे भी बहुत सुना होगा और अगर मैं बिना फ्रेश एयर के आपको अपनी वोकल्स सुनाऊं, एक्सट्रीम एग्जांपल लेते हैं, then it will sound something like this बिना इसके
बातों में मेरी मैं तेरा बातों में मेरी मैं तेरा जिक्र न लाऊंगा।
एंड विद इट. सो वो जो शार्पनेस, वो ब्राइटनेस ऐड हो रही है वो एक्चुअल में आपके वोकल्स को या जो भी इंस्ट्रूमेंट आप डालना चाह रहे हो अपने म्यूज़िक में उसको कट थ्रू और शाइन करने में हेल्प करता है। एंड ये जो हायर फ्रिक्वेंसीज ऐड करता है वो काफ़ी ज़्यादा लाइक चुभने वाली नहीं होती, but at the same time वो एक अच्छा ब्राइटनेस ऐड करती है। जैसे मैं इसको हंड्रेड परसेंट कर दूँ
बातों में मेरी मैं
तो ये एक्सट्रीम एग्जाम्पल है, बट इसमें भी आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से आप दोनों को साथ में लिंक कर सकते हो, राइट। एंड यहाँ से आप पावर ऑफ ऑन कर सकते हो। यहाँ ट्रिम का मतलब है कि आपने एक पर्टिकुलर स्वीट स्पॉट ढूंढा एंड फिर साथ में उसका अमाउंट कितना आप डालना चाहते हो अपने वोकल पे, आप वो सेट सेट कर सकते हो।
बातों में मेरी बातों में मेरी मैं तेरा जिक्र न लाऊंगा।
So yeah that's a great plugin जिसको कि आप अपने वोकल पे यूज़ करके अपने वोकल्स को और ज़्यादा बेटर साउंड करा सकते हो। So that's it for the video, thank you so much for watching. और अगर आपको अपने लिए म्यूजिक बनवाना है या फिर Professional Music Production सीखना है, then you know where to go and I will see you in the next one. Take care, bye bye.